नमस्कार दोस्तों, आरपीएससी की तरफ से संस्कृत विभाग के लिए Vacancy का नोटिफिकेशन आउट कर दिया गया है। नई Vacancy का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। सेकंड ग्रेड के लिए Vacancy आई है। टोटल Vacancy तीन सौ सैंतालीस पदों के लिए, तीन सौ सैंतालीस पदों के लिए। और जो वरिष्ठ अध्यापक की Vacancy है वो अलग-अलग विषयवार है, अलग-अलग विषय के पद इसमें टोटल शामिल किए गए हैं। तो ये जो Vacancy है, इस पूरी Vacancy का जो नोटिफिकेशन आज आया है, मैं उसको विस्तृत रूप से आपको अध्ययन करके दूंगा, उसका एनालिसिस करके दूंगा कि उसका टोटल क्या है, कब से फॉर्म शुरू होंगे, कब फॉर्म भरे जाएंगे, कब तक रहेगा, फॉर्म किस तरीके से भरना है, Syllabus क्या रहेगा और संभावित एग्जाम की तारीख क्या रहेगी, क्या संभावना है एग्जाम के होने की, कब तक होने के चांसेस है। तो ये सब चीज़ें जो है डिटेल से मैं इस नोटिफिकेशन को आपको समझाऊंगा। तो जैसा कि आप लोगों को पहले ही पता है कि जल्द ही लोकसभा चुनाव जो है वो होने वाले हैं, तो लोकसभा चुनाव को देखते हुए पूरी संभावना थी कि जल्द ही आपको एक Vacancy देखने को मिलेगी। और लोकसभा चुनाव को देखते हुए हमें ये भी चांसेस पक्के हैं कि जैसे संस्कृत विभाग में Vacancy आई है तो जल्द ही फर्स्ट ग्रेड की Vacancy जो बहुत पहले से संभावित थी, जो अटकी पड़ी थी, जल्द ही शायद फर्स्ट ग्रेड की Vacancy जो है आरपीएससी वो भी जारी कर देगी। संस्कृत विभाग में तो आ चुकी है, अब जो नॉर्मल सामान्य है तो उसके लिए भी Vacancy जल्द ही आप लोगों को देखने को मिल सकती है फर्स्ट ग्रेड की। और वैसे देखिए अच्छी बात यह है कि वैकेंसीज काफ़ी एक साथ चल रही है। पहले ईएमआरएस की अभी दिसंबर में एग्जाम हुआ है ईएमआरएस का, उसके बाद में अभी डीएसएसबी की Vacancy आ चुकी है, वो भी चल रही है, साथ में उसके फॉर्म भी चल रहे हैं, साथ में संस्कृत विभाग के दोनों की Vacancy आ चुकी है। और जल्द ही उम्मीद करते हैं कि आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड की Vacancy भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। यानी कुल मिला के जैसा हम कह रहे थे कि जल्द ही आपको काफ़ी भर्तियां देखने मिलेगी, भर्तियां ही भर्तियां होंगी, तो वो माहौल अब बनने लग गया है, क्योंकि ये क्लियर था, ये कोई अचंभित होने वाली चीज़ नहीं थी, ये क्लियर था कि लोकसभा चुनाव हो रहा है तो कहीं ना कहीं चुनावों को साधने के लिए कुछ ना कुछ तो ऐसा लगातार होता रहे, सामान्य है। तो उस सामान्य ही बात को हमने दोहराया था कि भर्तियां आपको जल्द ही अच्छी खासी देखने को मिलेगी, जो अब हो रहा है। तो संस्कृत विभाग का जो नोटिफिकेशन है, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। तो नोटिफिकेशन जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे कि नोटिफिकेशन की डेट आज की है, इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस, यानी आज ही ये नोटिफिकेशन आया है। और टोटल पद जो है वो तीन सौ सैंतालीस पदों के लिए ये भर्ती की जा रही है। और अलग-अलग विषय के लिए, संस्कृत विषय के लिए, हिंदी विषय के लिए, गणित विषय के लिए ये Vacancy जारी की गई है। मैं पर्टिकुलरली गणित की बात करूंगा क्योंकि मैं गणित का अध्यापक हूं, तो गणित के बारे में बात करूंगा और गणित का ही Syllabus आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा कि इसका क्या Syllabus बताया गया और जो पैटर्न है वो क्या रहेगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि गणित की जो Vacancy है उसको दो भागों में बांटा गया, एक तो एनएसए नॉन शेड्यूल्ड एरिया, एक है शेड्यूल्ड एरिया। शेड्यूल्ड एरिया और नॉन शेड्यूल्ड एरिया। यहाँ पे टोटल इकसठ Vacancy रखी गई है और यहाँ सात रखी गई है, तो टोटल मिला के अड़सठ Vacancy है। और संस्कृत विभाग को देखते हुए देखिए Vacancy ठीक ठाक है, ऐसी Vacancy संस्कृत विभाग में नॉर्मली को देखने को मिलती है, तो संस्कृत विभाग के हिसाब से ये Vacancy इतनी ही आती है और इतनी ही आई है, तो उस साइज में देखते हुए ये ठीक है। तो ये हमारी टोटल दो भागों में डिवाइड की गई है। उसके बाद में जो आयु सीमा रखी गई है इसमें, जो आयु सीमा रखी गई है वो 18 से लेके 40 साल रखी गई है और जैसे कि छूट मिलती है वो सारी छूट वैसे ही शामिल की गई है। S C, S T, O B C इनको पाँच साल की छूट रखी गई है। आप देख सकते हैं जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से जो कमजोर पुरुष है उनके लिए पाँच साल की छूट है, महिलाओं के लिए दस साल की छूट है और जो जनरल कैटेगरी से, जो जनरल कैटेगरी से महिला है उसको भी पाँच साल की छूट दी गई है। तो इस तरीके से जो उम्र में जो छूट है वो बताई गई है। उसके बाद में परीक्षा का समय और तिथि जो है वो अभी नहीं बताई गई है और जैसा कि यही था कि Vacancy जो है वो जल्दबाजी में निकाली गई है और ये बात तो आप भी समझ सकते हैं क्योंकि ये भी तैयारियां काफ़ी करनी होती है, ये सिर्फ विज्ञापन है, बाकी तैयारियां काफ़ी भी करनी होती है कि सेंटर क्या रहेगा, कहाँ एग्जाम करवाना है, किस तरीके से होगा, कौन सा समय उपयुक्त होगा। तो इसका मतलब इस लाइन को देख के आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको पर्याप्त समय मिलेगा तैयारी करने में, क्योंकि भाई यहाँ पे भी फॉर्म भरने की जो डेट है आप यहाँ देख सकते हैं, जो फॉर्म भरने की डेट है वो रखी गई है 6 फरवरी से लेकर 6 मार्च तक, यानी एक महीने का समय दिया गया फॉर्म भरने का, यानी मार्च तक, जो मार्च है मार्च का फर्स्ट वीक तक तो फॉर्म भरे जाएंगे। तो इसका मतलब है मार्च में एग्जाम तो नहीं होंगे, तो मार्च में नहीं होंगे तो अप्रैल में हो नहीं सकते क्योंकि अप्रैल और मई तो चुनावी में चले जाएंगे, तो वो जुलाई में जाएंगे तो फिर आता है जून, और जून के बाद में फिर जून जुलाई फिर वो Vacancy आगे चली जाएगी। तो ये निश्चित तौर पर लग रहा है कि आपको अच्छा खासा समय जो है वो दे के जाएगी तैयारी करने के लिए, पर्याप्त समय है, आप आराम से तैयारी करिए, अच्छा खासा समय आपको तैयारी के लिए मिलने वाला है। उसके बाद में फॉर्म भरने का तरीका वैसा का वैसा ही रखा गया जैसा पिछली बार आप लोगों ने फॉर्म भरा था, सेम वही पोर्टल पे जाना है, वैसे ही सब कुछ तरीके से फॉर्म को भरना है, तो बिल्कुल उसमें कुछ भी चेंज नहीं किया गया। पाठ्यक्रम की की बात करें तो वो आगे आपको अभी मैं समझाता हूँ। इसमें आप पहले शैक्षणिक योग्यता देख लीजिए, तो जो मैथ्स वाले हैं उनके लिए वही रखा गया है, आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए, ठीक है, वो जो सब्जेक्ट है जिस सब्जेक्ट से आप फॉर्म भर रहे हैं, गणित से भर रहे हैं तो गणित आपका विषय होना चाहिए, ऑप्शनल सब्जेक्ट आपका होना चाहिए आपकी मार्कशीट में। प्लस यहाँ बीएड डिग्री और डिप्लोमा दोनों अलाउड किए गए हैं। आपका एजुकेशन जो है उसमें अगर डिप्लोमा है या फिर डिग्री है, ये दोनों अलाउड किए गए हैं, डिग्री और डिप्लोमा इन एजुकेशन, ये दोनों मान्य रहेंगे। तो बस आपका ग्रेजुएशन प्लस बीएड या डीएड में से जो भी हो वो अलाउड होगा। आगे देखें तो इसके अंदर जो Syllabus है, Syllabus में जो आपका फर्स्ट पेपर है, फर्स्ट पेपर बिल्कुल वैसा का वैसा ही डाला गया जैसा कि नॉर्मली होता है, कुछ भी चेंज नहीं किया गया। 200 मार्क्स का है, 100 क्वेश्चन है और इस तरीके से उसको डिवाइड किया गया। जो फर्स्ट पेपर हुआ करता है उसको उसी प्रकार से geography, history, culture, general knowledge 80 marks का, करंट अफेयर ऑफ राजस्थान 20 मार्क्स का, जनरल नॉलेज 60 और उसके बाद में एजुकेशन साइकोलॉजी का 40, तो टोटल बीस दो सौ मार्क्स का ये बन गया। बड़ी बात जो है मैथ्स को लेकर है, मैथ्स वाले को पैटर्न वैसे ही रखा गया जैसे लास्ट भर्ती हुई थी संस्कृत विभाग वाली, बिल्कुल इन लोगों ने वही किया है, सेम वैसा का वैसा। नब्बे क्वेश्चन यहाँ देख सकते हो, नब्बे क्वेश्चन जो है वो आपके सीनियर से आएंगे, सीनियर से नॉलेज ऑफ सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी, यानी इन्होंने वो पूर्ण जो नया जो उस समय आरपीएससी ने जो सामान्य भर्ती के लिए जो पैटर्न बदला था वो पैटर्न संस्कृत वाले में नहीं रखा है। संस्कृत वाले में वही रखा जो पुराना था, वही नब्बे क्वेश्चन सीनियर सेकेंडरी के, चालीस क्वेश्चन आपके ग्रेजुएशन के, चालीस क्वेश्चन ग्रेजुएशन के और बीस पेडागोजी के। नब्बे चालीस और बीस वाला जो अनुपात होता है वही अनुपात यहाँ पे रखा है, वही तीन सौ मार्क्स रखा है। तो ये चीज़ बहुत ही बढ़िया हुई है, क्योंकि पिछली बार जो पे भर्ती हुई थी आरपीएससी वाली, उसमें तो ग्रेजुएशन को बहुत ज़्यादा वेटेज दे दिया था, काफ़ी बड़ा वेटेज मिला था और उसकी वजह से मेरिट भी बहुत बुरी हालत हो गई थी, सीटें भी खाली रह गई थी। लेकिन अब यहाँ पे फिर वैसे के वैसे रखा कि सीनियर को वैसे ही वापस से उतना ही सम्मान दिया गया, नब्बे क्वेश्चन सीनियर के, चालीस क्वेश्चन ग्रेजुएशन के और बीस मार्क्स आपके पेडागोजी के। तो ये है पूरी Vacancy. तो अब यहाँ पे अगर हम देखें तो जैसा कि मैंने पहले ही आपको शुरुआत में बताया था कि Vacancy कई है, आर दोनों Vacancy है संस्कृत विभाग की, फर्स्ट ग्रेड की, सेकंड ग्रेड की, डीएसएसबी की भर्ती पैरेलल में चली रही है वो भी है, और उसके भी चांसेस पूरे हैं कि वो भी जुलाई या अगस्त तक जा सकती है अगर अप्रैल में एग्जाम नहीं होते, जबकि दिख नहीं रहा है, लग रहा है ऐसी स्थिति कि अप्रैल में एग्जाम के चांसेस कम ही है क्योंकि परिस्थितियां ऐसी बन रही है चुनाव को देखते हुए, तो संभवतः वो भी अगर ये भर्ती तो साफ दिख रही है कि ये भर्ती अभी होने के इसके कोई चांसेस है नहीं, अभी तो फॉर्म भराना, प्रक्रिया में डालना इतना भी हो रहा है तो चलो ठीक है, एटलीस्ट नोटिफिकेशन तो आ गया जिसकी हम उम्मीद कर रहे थे कि और कुछ हो ना हो नोटिफिकेशन तो आ ही जाएगा, वो तो आ ही गया है। और उम्मीद कर रहे हैं कि आरपीएससी जो फर्स्ट ग्रेड की Vacancy अटकी पड़ी थी उसका भी नोटिफिकेशन जल्द ही देखने को मिल जाएगा। तो कुल मिला के सारी स्थितियां अब पक्ष में हैं, अब आप तैयारी करिए, क्योंकि नॉर्मली आप जल्दबाजी चाहते भी नहीं है, क्योंकि आज आप जिसकी भी तैयारी करेंगे तो उसको आपको आठ से दस महीने का समय तो न्यूनतम चाहिए ही होगा। तो ये भर्ती अब आपको आठ से दस महीने का समय दे ही देगी तैयार होने के लिए। तो सही समय है, तैयारी शुरू करिए और Vacancy आ गई है, बिगुल बज चुका है, तैयारी में जुट जाइए। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ है। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।